नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों यह दूसरा भाग है, सामान्य ज्ञान का दूसरा भाग है और यह जो भी सामान्य ज्ञान के प्रश्न हैं ये सभी परीक्षा के के लिए, सभी वनडे एग्जाम के लिए बहुत ही रामबाण साबित होंगे आप लोगों के लिए। चाहे आगामी जो भी भर्तियां हैं, खंड शिक्षा अधिकारी की, खंड शिक्षा अधिकारी हो या फिर जूनियर हाई स्कूल में जो भर्ती आने वाली है, या फिर टीजीटी हो, पीजीटी हो या पीआरटी हो, किसी भी परीक्षा के लिए यह रामबाण होगा। आरओ एआरओ के लिए भी रामबाण होगा। किसी भी परीक्षा के लिए एकदम रामबाण प्रश्नों की श्रृंखला आप लोग के सामने है। और ये जो पूरा का पूरा पीडीएफ है, पूरी की पूरी सामग्री है, कम से कम 2500 प्रश्नों की यह सारगर्भित सीरीज है जो पूरी PCS Pathshala का यह नोट्स है। तो आप अच्छे से देख लेंगे तो अच्छा होगा आप सभी के लिए। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। प्रश्न नंबर 21 देखिएगा, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग था। हड़प्पा में जो मिट्टी के बर्तन थे वह किस रंग से रंगे जाते थे? जो मृदभांड थे, मिट्टी के बर्तन को मृदभांड कहते हैं। तो हड़प्पा में जो मिट्टी के बर्तन थे उसमें प्रयुक्त रंग कौन था? तो उसमें प्रयुक्त जो रंग था वह लाल रंग था। हड़प्पा में जो मिट्टी के बर्तन थे उनको लाल रंग से रंगा जाता था। महाजनपद काल में जो मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे उनको काले रंग से रंगा जाता था। ये, ये बात है। प्रश्न नंबर 22 देखिएगा, मृदभांड चावल के दाने मिले हैं। मृदभांड कहाँ से मिला और चावल के दाने कहाँ से मिले हुए हैं? तो देखिए, चावल के दाने के साक्ष्य मिले हैं लोथल और रंगपुर से। एक लोथल से भी मिला हुआ है और रंगपुर से भी मिला हुआ है। दोनों ही सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थल रहे हैं। वहाँ से चावल के दाने के साक्ष्य मिले हैं या धान की भूसी के साक्ष्य मिले हैं। तो मृदभांड और चावल के दाने के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल और रंगपुर से। प्रश्न नंबर 23 देखिएगा, सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल क्या है? सिंधु सभ्यता के सर, सिंधु सभ्यता कितनी पुरानी है या सिंधु सभ्यता कब से कब तक फली फूली, इसके बारे में विद्वानों मतभेद है। तरह तरह के विद्वान तरह तरह का तर्क देते हैं। कोई इसे मानता है कि वह 3500 ईसा पूर्व से पहले का है, कोई 5000 ईसा पूर्व तक भी मानता है। लेकिन सिंधु सभ्यता का जो सर्वमान्य काल है वह है 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, मतलब 2350 ईसा से 1750 ऐसे मान सकते हैं आप। तेईस सौ पचास तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल है। प्रश्न नंबर 24 देखिएगा, मोहनजोदड़ो स्थित है। मोहनजोदड़ो जो शहर है वह कहाँ स्थित है? तो यह आधुनिक पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में मोहनजोदड़ो स्थित है। और मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे है? सिंधु नदी के किनारे। प्रश्न नंबर 25 देखिएगा, मोहनजोदड़ो की खोज की गई थी। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो मोहनजोदड़ो की खोज किया था राखल दास बनर्जी ने। राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का खोज किया था। प्रश्न नंबर 24 देखिएगा, नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली है। नर्तकी की जो कांस्य मूर्ति मिली है वह कहाँ से मिली है? मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली है। नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली है मोहनजोदड़ो से। प्रश्न नंबर 27 देखिएगा, सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ी इमारत क्या है? सिंधु सभ्यता का जो सबसे बड़ा इमारत है वह क्या है? मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागार। मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागार ही सिंधु सभ्यता का प्रमुख इमारत है।
प्रमुख नहीं पूछ रहा है, यह पूछ रहा सबसे बड़ा इमारत है। तो सिंधु सभ्यता का जो सबसे बड़ा इमारत था वह अन्नागार ही था। अन्नागार ही था मतलब अन्न का कोठार था, वहाँ अन्नों का भंडारण किया जाता था, अनाजों का भंडारण किया, किया जाता था। जब कोई उत्सव होता था तब उस अनाज का प्रयोग में लाया जाता था। तो प्रश्न नंबर सत्ताईस है, सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ी इमारत है, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागार ही सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा इमारत है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखिएगा, मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रमुख स्मारक क्या है? सबसे बड़ा इमारत तो अन्नागार है, लेकिन अगर पूछा सबसे प्रमुख स्मारक स्मारक क्या है मोहनजोदड़ो से प्राप्त, तो वो है स्नानागार, स्नानागार है। प्रश्न नंबर उनतीस देखिएगा, मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या है? सॉरी, मेसोपोटामिया है। मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है? देखिए, जो इराक है उसका जो प्राचीन नाम था वह मेसोपोटामिया था, आधुनिक नाम जो है इराक है। तो मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है? मेसोपोटामिया जो था उसका अर्थ क्या है? मेसोपोटामिया शब्द का अर्थ क्या है? मेसोपोटामिया का अर्थ होता है दो नदियों के बीच की भूमि। दो नदियों के बीच की भूमि को मेसोपोटामिया कहते हैं। वहाँ की स्थानीय भाषा में मेसोपोटामिया कहते हैं दो नदियों के बीच की भूमि को। और वह दो नदियाँ कौन थी? वह दो नदियाँ थी दिलम, दिलमुन और माकन। दिलमुन और माकन। दो नदियों की भू, दो नदियों के बीच की भूमि को यहाँ पर दोआब कहते हैं। जैसे गंगा यमुना का दोआब, गंगा और यमुना के बीच की भूमि को दोआब कहा जाता है। वैसे ही दो नदियों के बीच की भूमि को मेसोपोटामिया कहते हैं। प्रश्न नंबर तीस देखिएगा, हड़प्पा की खुदाई हुई थी। हड़प्पा की जो खुदाई हुई थी दयाराम साहनी के नेतृत्व में हुई थी 1921 में। प्रश्न नंबर इकतीस, सिंधु घाटी के लोगों ने पूजा की थी। मातृदेवी की पूजा करते थे, मातृदेवी और पशुपति की पूजा करते थे सिंधुवासी। प्रश्न नंबर बत्तीस, पुराणों की संख्या क्या है? पुराणों की संख्या जो है अठारह है। पुराणों की संख्या जो है अठारह है और पुराणों का जो रचना हुआ था वह गुप्त काल में हुआ था। प्रश्न नंबर तैंतीस, सबसे प्राचीन पुराण क्या है? सबसे प्राचीन और सबसे प्रमाणित जो पुराण है वो है मत्स्य पुराण। सबसे प्राचीन और सबसे प्रमाणित जो पुराण है वो है मत्स्य पुराण। प्रश्न नंबर चौबीस देखिए, चौंतीस देखिएगा, पुराणों के रचयिता कौन है? पुराणों के रचयिता हैं लोमहर्ष और उनके पुत्र उग्रश्रवा, उग्रश्रवा। प्रश्न नंबर पैंतीस देखिएगा, वेदों व वेदांगों की संख्या क्या है? वेदों की जो संख्या है चार है और वेदांगों की संख्या जो है छः है, छः है। और छः वेदों, वेदों की संख्या है चार, वेदांगों की संख्या है छः। तो चार वेद कौन है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और वेदांग कौन कौन है? वेदांग जो हैं शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त और छंद, ये छह वेदांग हैं। उपनिषदों की संख्या क्या है? प्रश्न नंबर छत्तीस देखिएगा, उपनिषदों की संख्या क्या है, मतलब कितने उपनिषद हैं? तो उपनिषदों की जो संख्या है 108 उपनिषद हैं, 108 उपनिषद होते हैं, लेकिन इसमें 13 उपनिषद ही प्रमाणित हैं, तेरह, तेरह उपनिषद ही प्रमाणिक हैं।
वैसे संख्या जो उपनिषदों की होती है वह 108 होती है। प्रश्न नंबर सैंतीस देखिएगा, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? वह कौन सा मुसलमान यात्री यात्री था जो पुराणों का अध्ययन किया था? वह था अलबरूनी। अलबरूनी पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान था। अलबरूनी एक यात्री था, मुस्लिम यात्री था, जो मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आया था। मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाला जो यात्री था अलबरूनी था, उन्होंने पुराणों का अध्ययन किया था और अलबरूनी का ही वक्तव्य था। यहाँ पर आने के बाद उन्होंने जो भारतीय जनमानस को देखा तो उसने एक उसने एक बात कही थी कि यह जो भारतीय लोग हैं यह बहुत अहंकार में चूर हैं, यह मानते हैं कि उनके धर्म के समान धर्म नहीं, उनकी जाति के समान जाति नहीं, उनके क्षेत्र के समान कोई क्षेत्र नहीं, उनकी भाषा के समान कोई भाषा नहीं। वह न तो किसी से कुछ सीखना चाहते हैं, न तो किसी को सिखाना चाहते हैं। यह बात अलबरूनी ने कहा था। प्रश्न नंबर अड़तीस, उपनिषद विषय वस्तु है। उपनिषद जो है विषय वस्तु है दर्शन की। उपनिषद में पूरी तरह से दार्शनिक सिद्धांतों की व्याख्या मिलती है, तो उपनिषद विषय वस्तु है दर्शन की। प्रश्न नंबर उनतालीस, ब्राह्मण संबंधित है। ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं तो ब्राह्मण जो संबंधित है क्या है? ब्राह्मण ग्रंथों में कर्मकांडों की व्याख्या मिलती है, कर्मकांडों की जानकारी मिलती है, तो ब्राह्मण संबंधित है कर्मकांड से। प्रश्न नंबर चालीस, सबसे प्राचीनतम वेद है। सबसे प्राचीनतम वेद क्या है? सबसे प्राचीनतम वेद है ऋग्वेद। सबसे प्राचीनतम वेद है ऋग्वेद, जिसकी रचना हुई थी 1500 ईसा पूर्व में। 1500 ईसा पूर्व में ऋग्वेद की रचना हुई थी। और ऋग्वेद में 1028 सूक्त है। जो सूक्त हैं, मत सूक्त मतलब श्लोक, तो ऐसे समझ सकते हैं। तो सबसे प्राचीनतम वेद है ऋग्वेद और इसमें जो सूक्त हैं वह एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। इसमें दस मंडल हैं, दस मंडल हैं। एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त को दस मंडल में भी में भी विभाजित किया गया है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ जाइएगा। और यह सभी प्रश्न बहुत ही रामबाण हैं, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही रामबाण हैं और अच्छे से इसे देख लें। और कम से कम अगर आप लगातार लगातार हमारे सभी सीरीज को फॉलो कर कर रहे हैं तो एग्ज़ाम होने तक आपके पास कोई दबाव नहीं होगा, प्रेशर नहीं होगा और आप अच्छे से पूरा का पूरा एक ज्ञान का संचार होता रहेगा दोस्तों। धीरे ही धीरे ही सही आपके अंदर ज्ञान का संचार होता रहेगा और जब एग्ज़ाम हॉल में आप परीक्षा देने बैठेंगे तो आप ज़्यादा दबाव नहीं महसूस करेंगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ जाइएगा। धन्यवाद आप लोग को।